दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको जानकारी दूंगा कि irctc का अकाउंट कैसे बनाएं। ट्रेन का टिकट बुक करने के लिए दोस्तों आपका irctc में अकाउंट जरूरी है। अगर आप दोस्तों ऑनलाइन ट्रेन का टिकट बुक करते हैं तो आपका irctc में अकाउंट जरूरी है, तभी आप दोस्तों ट्रेन का टिकट बुक कर सकते हैं। तो कैसे दोस्तों मोबाइल फ़ोन से irctc का अकाउंट बनाते हैं, इसके बारे में आज मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं।
irctc का अकाउंट बनाने के लिए आप प्ले स्टोर से या फिर एप्पल स्टोर से irctc rail connect करके इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे। ये इंडियन रेलवेज का ऑफिशियल एप्लीकेशन है। 100 मिलियन से ज़्यादा इस एप्लीकेशन को लोग डाउनलोड कर चुके हैं। इंस्टॉल करते ही आप इसे ओपन करेंगे। ओपन करते ही आपके सामने एप्लीकेशन का कुछ इस टाइप का यूजर इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अकाउंट बनाने के लिए नीचे आपको ऑप्शन दिख जाएगा अकाउंट का। आप सिंपल से अकाउंट के ऑप्शन पर जाएंगे। अकाउंट बनने के बाद आप यहीं से साइन इन भी कर सकते हैं यूजर नेम पासवर्ड इंटर करके। लेकिन अभी हमारे यहाँ पर अकाउंट नहीं बना तो अकाउंट बनाने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा रजिस्टर यूजर। आप सिंपल सा रजिस्टर यूजर के ऑप्शन पर जाएंगे। अब आप यूजर रजिस्ट्रेशन के पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको कुछ अपनी बेसिक डिटेल्स देनी है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर इंटर करेंगे, यहाँ पर आप अपनी ईमेल आईडी, यहाँ पर आप वही मोबाइल नंबर वही ईमेल आईडी इंटर करेंगे। इस मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी से पहले कभी भी irctc का अकाउंट नहीं बनाओ। यहाँ पर आप यूजर नेम, यहाँ पर आप पासवर्ड इंटर करेंगे। पासवर्ड आपको यूनिक बनाना है, आपको स्पेशल करेक्टर नंबर्स का यूज करना है, अल्फ़ाबेट का भी यूज करना है। फॉर एग्जाम्पल के लिए आप मेरी स्क्रीन में देख सकते हैं, आप कुछ इस टाइप का पासवर्ड बना सकते हैं। अगर आपको यूजर नेम बनाने में प्रॉब्लम आ रही है तो फॉर एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन में आप कुछ इस टाइप का यूजर नेम बना सकते हैं। यहाँ पर आपको कंफर्म कर देना अपना पासवर्ड। यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम इंटर करेंगे, यहाँ पर आप मिडिल नेम, यहाँ पर आप लास्ट नेम इंटर करेंगे। अगर आपका कोई भी मिडिल नेम नहीं है तो आप लास्ट नेम और फर्स्ट नेम इंटर कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ इंटर करेंगे, आपको यहाँ पर कैलेंडर मिल जाता है। आप इस ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। जैसी ही डेट ऑफ बर्थ आपके आधार कार्ड पर वैसे ही आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ इंटर करनी है। यहाँ पर आप जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मेल फीमेल। अगर आप फीमेल है तो फीमेल इंटर करेंगे, नहीं तो आप मे-, मेल के बॉक्स पे आपको टिक कर देना है। यहाँ आप नेशनलिटी के ऑप्शन पर जाएंगे, आप सिंपल सा इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है इंडिया। इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आता है सिक्योरिटी क्वेश्चन का, आप इस ऑप्शन पर जाएंगे सिक्योरिटी क्वेश्चन के ऑप्शन पर। यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन की लिस्ट मिल जाती है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको इनमें से कोई एक क्वेश्चन आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको लिस्ट मिल जाती है, तो जो भी आप यहाँ पर क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे आपको यहाँ पर याद रखना है कि हमने यहाँ पर क्या क्वेश्चन सेलेक्ट किया, उसका हमने यहाँ पर क्या आंसर दिया। तो जो भी आप यहाँ पर क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे आपको यहाँ पर उसका आंसर देना है। यहाँ पर आपको सिंपल सा आंसर उसका टाइप कर देना है। तो आपको यहाँ पर सिक्योरिटी क्वेश्चन और आंसर आपको याद रखना है। जब भी आप यहाँ पर अपना पासवर्ड भूल जाएंगे तो आप इसी सिक्योरिटी क्वेश्चन और आंसर के जरिए आप रिकवर कर पाएंगे। इसके बाद आप यहाँ ऑक्यूपेशन के ऑप्शन पर जाएंगे, आपका व्यवसाय क्या है, government, public, private, professional, self employ, student, other.
तो जो भी आपका यहाँ पर प्रोफेशन है आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ मैरिटल स्टेटस आप इस ऑप्शन पर जाएंगे। आप मैरिड हैं अनमेरिड जो भी है आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। मैरिड है मैरिड सेलेक्ट करेंगे, अनमेरिड है तो आप अनमेरिड यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर आपको अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन की डिटेल्स आपको फिल कर देनी। तो चलिए हम यहाँ पर अपनी इन्फॉर्मेशन की डिटेल्स फिल कर देते हैं। सारी डिटेल फिल करने के बाद अब आप नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करते ही अब आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको अपनी एड्रेस डिटेल देनी है। ऊपर आप यहाँ पर देख सकते हैं रेसिडेंस एड्रेस, आप इस ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको अपना कंप्लीट रेसिडेंट एड्रेस टाइप कर देना है। अभी आप करंट जिस एड्रेस पर रह रहे हैं आपको आप अपना पूरा कंप्लीट रेसिडेंट एड्रेस टाइप कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर अपना रेसिडेंट एड्रेस टाइप कर देते हैं। रेसिडेंस एड्रेस टाइप करने के बाद अगर आपका ऑफिस एड्रेस और रेसिडेंट एड्रेस दोनों सेम ही है तो आप इस बॉक्स पे टिक कर देंगे, copy resident address to office address, आप इस बॉक्स पे टिक कर देंगे। इसके बाद नीचे भी आपको आप अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन की डिटेल्स देनी एड्रेस की, जैसे कि आप यहाँ पे स्ट्रीट नेम इंटर करेंगे, नहीं तो ये ऑप्शनल है, आप इसको छोड़ देंगे। अगर आपके एड्रेस का कोई गली नेम है तो आपको आप इंटर कर देना है, एरिया नेम इंटर कर देना ऑप्शनल है, इंटर कर भी कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको छोड़ सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेंगे, आप यहाँ कंट्री के ऑप्शन पर जाएंगे, कंट्री सेलेक्ट कर लेना इंडिया। इसके बाद आप पिन कोड के ऑप्शन पर जाएंगे, आपको यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड सिंपल सा टाइप कर देना। जैसे ही आपने एरिया का पिन कोड टाइप कर देंगे, इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सिटी, आप सिटी के ऑप्शन पर जाएंगे, सिटी आ जाएगा, सिटी आपको सिलेक्ट कर लेना है, स्टेट आपका ऑटो सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आप पोस्ट ऑफिस, आपको अपना नज़दीकी पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट कर लेना, जो भी आपका पोस्ट ऑफिस लगता है। यहाँ पर आप अपना फ़ोन नंबर इंटर कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा दिखाई देगा, वही आपको कैप्चा यहाँ पर टाइप कर देना है। इसके बाद आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप रजिस्टर करेंगे, कंग्रेचुलेसन, आपका सक्सेसफुली irctc में अकाउंट बन जाएगा। यहाँ पर आपको यूजर आईडी देखने को मिल जाएगी। अब आपको यहाँ पर वेरीफाई करना है अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। तो वेरीफाई करने के लिए आप यहाँ ओके पे क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को वेरीफाई करना है। तो ईमेल आईडी मोबाइल नंबर को वेरीफाई करने के लिए आप सबसे पहले इस एप्लीकेशन में साइन इन करेंगे। तो साइन इन करने के लिए यहाँ पर अपना यूजर नेम, यहाँ पर आप पासवर्ड इंटर करेंगे। जो आपने यूजर नेम और पासवर्ड बनाया था वही आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। यहाँ पर आप कैप्चा फिल कर देंगे, यहाँ पर आपको कैप्चा दिखाई देगा, वही आपको यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद आप लॉगिन करेंगे। अब आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वेरीफाई करेंगे। ऊपर आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आपको ईमेल आईडी देखने को मिल जाएगी। अगर आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को चेंज करना चाहें तो यहाँ पर आपको एडिट का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप यहाँ से अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को चेंज भी कर सकते हैं। तो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को वेरीफाई करने के लिए सबसे पहले आपको ओटीपी सेंड कराना होगा। आप सिंपल सा यहाँ सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं SMS OTP send to mobile number. तो आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जा चुका है, आप यहाँ ओके कर देंगे। मोबाइल नंबर पे ओटीपी मंगाने के बाद अब आपको अपनी ईमेल आईडी पे ओटीपी मंगाना है। तो नीचे आप देखेंगे तो नीचे आपको सेंड ओटीपी का ऑप्शन दिखाई देगा, आप सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं email OTP send to your mail, तो आपकी मेल पे भी ओटीपी यहाँ पर सेंड किया जा चुका है। जो आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा आपको यहाँ पर इंटर करना है, जो आपकी ईमेल आईडी पे ओटीपी आएगा वो आपको यहाँ पर इंटर करना है। चलिए हम यहाँ पर इंटर कर देते हैं। तो चलिए जैसे कि हमने यहाँ पर दोनों ही ओटीपी इंटर कर दिए। ओटीपी इंटर करने के बाद आप वेरीफाई यूजर करेंगे। यूजर वेरीफाई करते ही कंग्रेचुलेसन, आपका ओटीपी वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप ओके करेंगे। अब आप irctc एप्लीकेशन में लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के लिए ऊपर आप यहाँ पर अपना यूजर नेम इंटर करेंगे, नहीं तो आपका यहाँ पर यूजर नेम ऑटो फिल हो जाएगा। यहाँ पर आप पासवर्ड इंटर करेंगे, यहाँ पर आपको फिल कर देना है कैप्चा, इसके बाद लॉगिन। लॉगिन करते ही अब आप यहाँ पर जनरेट करेंगे पिन। जब भी आप इस एप्लीकेशन में लॉगिन करेंगे तो आप इसी एम पिन से लॉगिन कर लेंगे। तो यहाँ पर आपको सिंपल सा कोई चार डिजिट आपको यहाँ पर इंटर कर देने, नीचे आप वही चार डिजिट आपको यहाँ पर कंफर्म कर देने। अगर आप बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन लगाना चाहते हैं, फिंगरप्रिंट्स ऑन करना चाहते हैं तो आप इसको ऑन कर देंगे। यहाँ पर आपको बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट्स आपको यहाँ पर ऑन कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका पर सक्सेसफुली पिन यहाँ पर बन चुका है और आपके यहाँ पर फिंगरप्रिंट्स बायोमेट्रिक यहाँ पर इनेबल हो चुकी है और आप सक्सेसफुली IRCTC rail connect application में लॉगिन हो जाएंगे। अब आप यहीं से train ticket, flight ticket, bus ticket, hotel ticket अपने फ़ोन से ही ऑनलाइन ही बुक कर सकते हैं। Train ticket book करने के लिए आप ट्रेन के ऑप्शन पर जाएंगे, इसके बाद आप बुक टिकट के ऑप्शन पर जाएंगे तो यहीं से आप Train ticket भी बुक कर सकते हैं। Train ticket kaise book करें इस पर मैंने कई सारे video बनाए, आपको लिंक मेरे video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहीं से आप अपनी बुकिंग डिटेल्स, यहीं से आप अपनी पीना इंक्वायरी भी चेक कर सकते हैं, यहीं से आप ट्रेन का शेड्यूल और यहीं से आपने ट्रेन को ट्रैक भी कर सकते हैं। तो ऐसे दोस्तों आप irctc का अकाउंट बना सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको मेरा video पसंद आया होगा। अगर आपको video को लेकर कोई क्वेश्चन करना है तो आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। video पसंद आए तो लाइक करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट video में। जय हिंद।